विजिनरी वुमिन स्वयम सेवकों द्वारा संचालित एक संगठन है और मैं जानती हूँ कि यहां बैठी हर महिला किसी ना किसी संगठन को अपना समय देती है आपके संगठन में 90 लाग स्वयम सेवी है और आप स्वयम सेवा और इच्चुक होने के बारे में बता रहे थे कि इच्चुक होकर ही आप अपनी चेतना को बढ़ा सकते है अगर मैं आपकी बार ठीक से प्रस्तुत कर रही हूँ या मैंने उसे समझा है तो तो ये चर्चा इस बारे में है कि ये चीज कैसे अपनी मौजूदा स्थिती से ज़ादा बड़ा इंसान बनने का जरिया बन सकती है देखे महिलाओं की बात करने से पहले विजनरी को समझते है विजन या दूर दर्शिता का मतलब है देखे इच्चाएं सभी में होती है इच्चाएं अपने जीवन को थोड़ा थोड़ा करके बहतर बनाने का तरीका है आज आपकी इच्चा है मेरा घर होना चाहिए कल आपकी इच्चा होगी मुझे पैसा चाहिए फिर कुछ और इच्चा होगी इन तरीकों से आप अपने जीवन को थोड़ा-थोड़ा करते हुए व्यवस्थित और फिर से व्यवस्थित करते हैं, जो कुछ चीजों को करने के लिए ज़रूरी है। जब आप कहते हैं कि मैं विजिनरी हूँ, तो आपका मतलब है कि आप में एक बड़ी इच्छा है, जो सिर्फ मेरे जीवन में कदम-दर-कदम सुधार लाने के बारे में नहीं हैं। इच्छा हमेशा अपने बारे में होती हैं। और विजिन सभी को शामिल करने वाली प्रक्रिया है। ये अपने आप में एक जबरदस चीज हैं। अगर लोग इच्छाएं रखने की बजाए विजिन रखने लगें। तूर दर्शिता हमेशा सभी को शामिल करती हैं। इच्छा व्यक्तिकत होती हैं। इच्छा से कदम-दर-कदम बदलाव और सुधार होते हैं। विजिन से पूरी परिस्थिती बदल सकती हैं। क्यूंकि आपने कहा आप एक स्वयम सेवक हैं। स्वयम सेवक होने का मतलब है वो व्यक्ति जो कोई काम इच्छुक होकर कर रहा है। है ना? किसी तरह की मजबूरी नहीं है। ना कोई आर्थिक मजबूरी है, ना ही सामाजिक मजबूरी है, कोई मजबूरी नहीं। आप इच्छुक होकर कोई काम करना चाहते हैं। तो अगर आप अभी इच्छुक होकर हिस्सा ले रहे हैं, तो आप एक स्वयम सेवक हैं। मैं आप सभी से पूछ रहा हूँ, इस समय, क्या आप अपनी मजबूरी में यहां आए हैं या अपनी इच्छा से? धन्यवाल। क्योंकि मैंने ऐसे लोगों से भी बात की है जिन्हें जबरदस्ती बोलाये जाता है, मैंने जेलों में चर्चाएं की हैं, मैंने बहुत सी जगाओं पर चर्चाएं की हैं, तो आप यहां अपनी इच्छा से आए हैं, आप कोई काम अपनी इच्छा से करते हैं, यही आपके आ आनंद का आधार है, है ना, हेलो, चाहे काम जितना भी सरल, बेवकूफी भरा या मुर्खता पूर्ण हो, लेकिन मैं इसे इच्छुक होकर कर रहा हूँ, इससे जमीन आस्मान का फरक पड़ता है, है ना, हेलो, स्वर्ग और नर्क के बीच का फरक भी बस यही है, आप कोई का हम बिना किसी इच्छा के करते हैं, तो वो आपका नर्क है, हमने पहले ही तै कर लिया है, कि हमें क्या पसंद है और क्या पसंद नहीं है, मुझे ये व्यक्ति पसंद है, वो पसंद नहीं है, अब इस व्यक्ति के साथ मैं इच्छुक होकर चीज़े करूँगी, उस व्यक्त बुरा है। जब मैं ये चीज राष्ट्रिय न्यूज चैनल पर भी सुनता हूँ, कि अच्छे लोग और बुरे लोग, तो बस। अगर आप में ऐसी चीज है, तो आप धर्ती पर विनाश हिलाएंगे। ऐसा कब होगा प्रशन बस यही है। जैसे ही आप ये तै करते हैं, ये अच्छा इंसान है, वो बुरा इंसान है। ये चीज अमेरिकी समाज में गहराई तक फैल गई है। ना तो अच्छे लोग होते हैं, ना ही बुरे लोग। हर कोई इन दो के बीच जूल रहा है। अगर आप एक बहुत ही आराम दायक और सुन्दर वातावरन बनाते हैं, त लेकिन अच्छे लोग और बुरे लोग नहीं होते हैं। जैसे ही हम सोचते हैं कि हम अच्छे हैं, हमें बुरे लोगूं का विनाश करने का अधिकार मिल जाता है, है ना। हम बहुत से लोगों का लंबे समय से विनाश करते आ रहे हैं, अब उसे रोकने का समय आ गया है, क्योंकि इनसानों के अनुभव और उनकी समझ का स्थर अलग-अलग है, कई तरह के लोग हैं, जो भी आपकी तरह नहीं है, वो निश्चित रूप से बुरा है, है न? क्या ऐसा नहीं? जो मेरी तरह नहीं हैं, वो जुरूर बुरे लोग हैं, क्योंकि अच्छाई की बुनियाद, और जिसे आप अच्छाई मानते हैं, वो आपके द्वारा ही तै किया जाता है, नहीं, ऐसा करना आपका काम नहीं है, इच्छुक मतलब, मैं बस इच्छुक हूँ, मैं जीवन को सौ प्रतिशद हां कहता हूँ, मैं इसके लिए हां और उसके लिए ना नहीं हूँ, नहीं, मैं बस जीवन के लिए हां और हां हूँ, अगर आप जीवन के प्रतिश सौ प्रतिशद हां हैं, तो आप एक स्वयम सेवक है, आप एक इच्छुक जीवन बन गए हैं, आप इतने इच्छुक हो गए हैं कि आप में अपनी कोई इच्छा नहीं है, लोग मुझसे पूछते हैं सद्गुरू, आप इन भयांकर लोगों के साथ काम कैसे करते हैं, वो हर तरह के बेतुके सवाल पूछ रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, वो वो कर रहे हैं, मैंने कहा, मेरा जीवन उनके बारे में नहीं है, ये मेरे बारे में है, इस बारे में है कि मैं कैसा हूँ, ये मेरे बारे में है, इस से फर्क नहीं पड़ता कि वो कैसे हैं, वो उन्होंने चुना है, लेकिन मैं कैसा ह या कोई मुझे खुश कर सके, या कोई मुझे दुखी कर सके, ये अधिकार मैंने अपने पास रखें. अब समय आ गया है कि आप भी ऐसा करें, क्यूंकि अगर कोई और ये तै कर सकता है कि अभी आपके अंदर क्या होगा, तो क्या ये सबसे बड़ी गुलामी नहीं? क्या ये सच है? कोई और ये तै कर सकता है कि आपके अंदर क्या होगा? जो आपके आसपास होता है, वो बहुत से लोग तै करते हैं. हमारे आसपास जो होता है, वो पूरी तरह से हमारे हाथों में नहीं होता. लेकिन जो मेरे अंदर होता है, वो मुझे तै करना चाहिए, है न फिलहाल कोई भी किसी को भी परिशान कर सकता है क्यूंकि वो स्वयम सेवक नहीं है वो इच्छुक नहीं है स्वयम सेवा का मतलब है आप में अपनी कोई इच्छा नहीं है आप वो हर काम कर सकते हैं जो जरूरी है हम एक स्वयम सेवी संगठन है जिसका मतलब है हर तरह के लोग उनमें से ज्यादातर लोगों में वो काम करने की योगिता नहीं हैं जो वो कर रहे हैं और मैं उन्हें निकाल भी नहीं सकता क्यूंकि वो स्वयम सेवक है तो लोग रोज मेरे पास आते रहते हैं सद्गुरू मैं इस इंसान के साथ काम नहीं कर सकती वो बहुत भयंकर है मैं ये नहीं कर सकती मैं उनसे कहता हूँ देखिए इस दुनिया में इसी तरह के लोग रहते हैं ऐसे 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 इसी तरह के लोग हैं लेकिन अगर आप आधर्ष लोगों के साथ काम करना चाहते हैं तो आपको स्वर्ग जाना चाहिए और आज ही लेकिन अगर आपको लगता है कि आप जो कर रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है तो आपको इन सभी भयंकर लोगों के साथ काम करना सीखना चाहिए ये दुनिया ऐसी है अगर आपको लगता है कि जो आप कर रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हैं तो आप सभी तरह के लोगों के साथ काम करना सीखिए आप देखेंगे कि भयंकर लोग भी अद्भुच चीजे करेंगे, हाँ, लेकिन अगर आप आदर्श लोगों के साथ काम करना चाहते हैं, तो आपको कोई नहीं मिलेगा, मुझे आज तक नहीं मिला, हर तरह के मिले जुले लोग हैं, लेकिन अगर आप इच्छुक हैं, यानि आप एक के प्रति हाँ और दूसरे के प्रति ना नहीं हैं, आप बस एक बड़े हाँ हैं, तो आपको कोई रास्ता मिल जाएगा.